एपको अपनी YouTube शानल तो प्रॉबद करता हूं यहां पर आपको इंडेक्स और स्टॉक आप्ज की वीडियो सी इसे अपकी इंटाथी और पोजिशनल रेडिंग होगी तो आए देखते हैं कि जो हमारी लास्ट राइडे हानी जो हमारी FM के अंडल नो थे जोके निरमला सी तर और मैं आपके लिए Fibonacci level यहां से अगर मैं plot करता हूं आपको दिखायता हूं hopefully I can plot यह मैं आपको यहां पर plot करके दिखाता हूं this is the point of the drop यहां से drop अना start होई है यहां पर मैंने click किया और हम इसको लाते हैं at this point ठीक है this is the drop previously जहां से drop अना start होई है तो अब देख सकते हैं जो इस candle का हाई है that is exactly 50% means जो हमने जहां तक की retracement का ही लगा है वो हमारे 50% जो retracement है हमने complete का लिया था अब nifty for the other hand to keep up it should remain above the level of 11211 जो कि मेरे साब से एक अच्छा support nifty को हम में हम मिल सकता है 211 के level पर 200 के level पर उसके बाद से अगर नीचे जाती है तो यह definitely around 11080 का level test कर सकती है for tomorrow ठीक है तो यह था एक छोटा सा chart analysis for the nifty ठीक है तो आप ऐसे भी plot करके देख सकते हैं कि कितना investment हमने complete कर लिया और कितना जो chances है for the tomorrows maybe horizon fall अगर जो highest level 61.8 है यह तो बहुत अच्छा resistance का काम करेगा तो अब देख सकते हैं यहापर यह telegram channel है जिस पर yes this is my telegram channel यहापर मैंने nifty की levels post कर दिया है तो अब यहापर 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 देख सकते हैं मैं आपको zoom in करके दिखा जाता हूं तो these are the key levels for nifty upper breakout is 11311 the first target अब इसमें trade कैसे नहीं किसी भी मैं जो levels upload करता हूं वो इस ही साब से upload करता हूं ताकि आप उसमें trade ले सके उसमें profit earn कर सके अब देख लिए जैसे 11,311 का है price ठीक है पहली चीज़ तो I think that tomorrow should be a 70% of the trend be down कि बहुत बड़ा आ चुका तो उसको consolidate market पका करेगा अब कल तो यसी कोई भी news नहीं आ रही होपफुली तो market should consolidate tomorrow howdy more the ass था तो I don't think it would affect the market much but let's see we strengthen economy with the America let's see what happens तो आप देख सकते हैं कि upper breakout है 11311 पर उसके अगर break करेगा तो 11355 तो जाएगा तो 355 तक I am happy 355 का मैं 395 तक भी वेट करूँगा कोई दिक्कत नहीं जा फेकता है but after that it should fall क्योंकि वहाँ पर बहुत अच्छा रिट्रेस्मेंट आ है 61.8 परसेंट है वह ही पारी है अगर हम छोटी इस पूरी candle के ट्रेस्मेंट देखें तो यह वह ही पारी and after that it should fall so let me explain that how you should take a trade in my levels okay पहले आपर बेकाउट बेक करें 311 आप बाय करो ठीक है 21 तिस बाय करो जो चोटास रखो और जो जो इस पॉइंट के क्लोज़ेशी लाइंट 20 पॉइंट जितना मुइंट के पैसे रखें उतने पनको तेक प्रॉफिट अको पर फिर्स टागेट ठीक को अब एक 15-minute की closing या फिर 5-5-minute की team closing कर आपको मिल जाती है इस के उपर इस लेल के उपर तो आप फिर्स जो हमार टार्गेट है उसके लिए जा सकते हैं same goes for the lower breakout, lower breakout के नीचे जैसे market close करने लगे आने लगे keep an eye, market ने lower breakout breakout ब्रेक के maybe 38 तक चलाए बट वापस वह 45 तक आएगा ही आएगा क्योंकि वह एक important support zone है तो अगर support को break करेगा तो बाहर उसे retrace करेगा तो जैसे 1140 या 43 के पास दुबारा market आए around 35 या 31 तक गिरके you should sell it, ठीक है क्योंकि हमें यहां जैसे मैंने बोला 15 minutes की closing या 55 minutes की 3 closing हम यहां पर चाहिए तो हम यहां से अपना सहल करके मारा first target है 211 जो मैंने आभी आपको दिखाए फिक बनाशी retracement से क्योंकि 11,216 आ रहा था तो averaging out all the volatility let's take the point as 11211 क्योंकि यह एक जो perfect point है जो कि एक अच्छा है यहां पर इसने आपके जब देख सकते हैं यहाली जो candle आपकी इस point पर इसने रिसने की काम किया फिर यहां पर आप देख सकते हैं इस point पर इसने रिसने काम किया तो this point should act as good support for tomorrow I think that tomorrow market should fall और यह जो trend line चलती चलिए आ रहे है इस पर यह support लेना चाहिए क्योंकि काफी ज़्यादा पुरानी आपके अराउंड eight years like two three years back it's and it's really coming good तो आप यह जो जाके जॉइन कर सकते हैं तो आप यह जो जाके जॉइन कर सकते हैं तो आपके जिसे आपको डेली ऐसे जो जो नाशे से मिलता रहेगा और आयह देखते हैं उमने Friday a call मैं सारी जो अपनी वीडियो हैं सारी अपने फोन से पोस्ट किरा तो that would be a no hassle मैं जब-जब कर पाऊंगा दब तब कर दूँगा अब इसके बाद news आने वाली थी ठीक है अब देख सकते हैं यहां पर 15 minute closing basis यहां पर sell zeal की sell आई थी उसमें वो अल्रडी गिर चुगा था एक टेस्ट टार्गेट ओफ आइस लेवल आफ 275 यह और बापिस यह 286 तक गया था देखें मैंने यहां पर बोला है sell zeal for the target of 282 and the current market price is 286.40 अब यहां से गिर आँ ठीक है यहां जो यह जो यहां से गिर आँ जील जो यहां का करन यहां का का करन futures and options currency options के इसपाई थी तो मैंने buy usd आयना 71 put और आप देख सकते हैं 0.015 मैंने देख सकते हैं अगर आप कभी चार्ट आपके पास नहीं होगा क्योंकि आप वह expired हो चुका है 0.0150 मतलब 15 पर के एक quantity और एक lot होता है 1000 का currency मैं मैंने उपर explain कि अगर आप नहीं आप नहीं जोन करेंगे तो आपको और नॉलीज मिलेगी currency trading ठेक है कि हो पीपल ट्रेट currency ठेक है तो आप देख सकते हैं 0.015 0.0125 के वीचे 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 भी अशल देखने आप कितना है बतलब आपका आपने 15 पर भाई कर तो पर आपका अशल है ठेक है अगर आपके यह level है अच्छा तो मुझा कि इसके नीचे आपका capital zero लगेगा तो that was a good ठेक है और यह 10 के नीचे भी नहीं है 0.100 के नीचे भी नहीं किया यह 125 तक आया और फिर price वापे slot किया और यह इसने अलग ही level यह पर जाके इसने touch किया तो आये देखते है निफ्टी अच्छिस बैंक की कॉल थी activated book first target इसमें तो first target 20 हो गया था ठीक है this can be 20 minutes ने अब जो यह 0.0150 की जो है यह price इसका first target था यह 2.25 था round 75 पैसा per 50% of the investment आपने जितनी भी है इसका 50% आपको मिल जाएगा तो वह हो चुका था तो अब लगिए the first target was 350 I was like this can be 20 minutes इस समें यह चल रहा था round 0.0275 ठीक है तो यह I'll book wallet 0.0300 मैंने यहाँ पर सारी book कर ली थी I was happy कि I was no और यहाँ पर Nifty no trading zone कोई भी आप देख सकते है 952M हो चके है और कोई भी Nifty no movement नहीं आई है and the high was 0.0275 ठीक है आप देख सकते हैं यहाँ आप यहाँ आप देख सकते हैं यहाँ आप देख सकते हैं जो 300 को मैंने बुक करने के बुला था I was trading from my clients तो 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 उसमें around 0.0300 को profit हुआ पर प्र मार्के सस्टें 71 बिलो we will see our level 0.0600 total investment 1500 book dollar 0.05 0.05 00 that is 233% of the investment profit कितना है 3500 देख रहाँ आप that is not wrong that's really what the math says तो यह हो गया था और यहाँ आप देख सकते हैं यहाँ पर 525 का लगाया था आप पोस्ट कर लिया full premium decay हो रहा था market में कोई कोई बहुत बड़ा वो नहीं था big players accumulating in the market सारे targets हमारे इसमें हो गया थे अब यहाँ साती है news news भाई थी वह exactly 10.45 का राउंड आई थी 10.42 से CE हमें movement दिखने लगी थी तो big players were also getting into the news कि that is around 10.42 PM 10.42 AM sorry ठीक है तो आप दिख से यहाँ movement दिखी 27.300 की मैंने कहां से भाई थी 10.900 की CE अगर आप इसमें जाके देखेंगे तो that is the level of 200 plus 27 रुपे से 27 रुपे से 27 रुपे से C की भाई कॉल थी और 27.300 की आप कॉल देखेंगे तो 1.560 की थी तो इसमें इसका प्राइस 1200 रुपे है तो that was not fake that was starting a beginning और आप बाई करते जाते बाई करते ठीक है तो that would be a really good profit हमारे काफी याथा friends ने पी इसमें प्राफिट रुपे से जोगे हमारा ग्रोप है टेलिगाम पर तो आप देख सकते हैं यहाँ पर SL 22.50 आप खोदी लगाई अगर आप अपनी पूरी capital भी लगा देता ठीक है what is the SL? just rupees 4 और 5 rupees बिलो ठीक है 5 rupees में नहीं 27 27 के भी क्यों trade कर रहा था 27 के ऊपर भी नहीं जा था 28 तक गया तो 27 के नीचे थीक है 27 26 के बीच हमभाय करिए और 36 और यह तो 30.80 गया हाई first target done all targets done book full profit BNF में full profit BNF का यह है जो target हमारा 220 था full profit उसके बाद तो market मार्केट शूट्स देख रखने हो 4 मिनट के difference में मार्केट शूट्स भाग गया मार्केट और टार्गेट से थी और यहां मैंने बोला था कि अगर 71 PE से हम नीचे रेटेन करेंगे यहां पर यह मार्केट से से बिलो 71 PE हाटागल PE will get to 0.0600 मतलब अपने investment डवल का 4 times तो आप देख सकते हैं यहां पर हाँ यह मैंने पीग अपडेट किया कि भाई हो गया 1,000 पर टाम था यहां बगर अगर आप एक रुपे इंवस्ट करते हैं आपको 1,000 रुपे बलता और यह जूट नहीं था यह जूट बिलको नहीं था तो आप देख सकते हैं और यह 1,325 भी इसने लगाया भी और उपर चाहेगा तो उनके toverexpect यहां पर आप देख सकते हैं जो हमारे एक जो ट्रेडर्स उनका परफट है बहुत बड़ी है तो 3767 का परफट है तो and the people traded well तो that was the news governing market we were on the right side news governing markets are often risky क्योंकि vertail movement 30th but it was one side movement इसका सबने I guess five out तो let's see what happens on Monday Monday premium decrease बहुत बड़ी चीज होई देखने बाल तो आई देखते हैं क्या होगा no more trades thanks to the news going market happy weekend or usdiana 71 PE का उसना में level था 11 बजे भी अभी तक 15 minutes तक अपनी जो level है वो चल रही है तो 2 0 75 तक level तक गया market ठीक उसके बाद around 12-12.5 के around market गिरने लगा और थोड़ा around 50-60 points नीचे close हुआ and that high was 2600 मतलब अगरा 1500 रुपय से बाय करते 15 रुपय से को चीज बाय करते और उसका जो price है 260 रुपय बहुत चाहता that is the difference okay that was the closing term then I have all and here I have also a bank nifty chart I have already told you so these are bank nifty levels the first upper breakout you will get to 29.080 our closing 28981 okay so our 100 points the upper breakout 1st target 250 2nd target 420 and the final resistance 29600 this 61.8% Fibnashini level this is a very strong resistance work bank nifty 29750 because if I will go back then I will not because here from this point where the trading is that Fibnashini level we have traced and 0% we have supported because this is a lot of support so that is a 61.8% of the level on the lower side which I think the market should consolidate tomorrow is the lower breakout is 28850 around 130 points below and the first target is 28730 and the interim support is 28540 I think the market should come to 29 to 40 maybe the chances I can be totally wrong okay so please if you like this video please like and subscribe you can also join our telegram channel by clicking the link here and you can also message us here any stock queries anything you don't understand please message us and yes I will tell you that all calls are free no money you don't have to pay no money you don't have to pay no money you don't have to pay you you want to ask me a common question sir how much of the market sir I'm telling you 500 rupees learn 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 no money that is totally free 600 rupees and 500 rupees you don't have to trade and think 500 rupees will go down so you don't have to trade learn buy share buy for 15 rupees 10 rupees profit is a lot 50 rupees 10 rupees profit is like 10% no sorry 2 or 3% that is very small that is very small in one day 10-20 rupees profit is not increased 510-490 it is not 510-490 it is not 530 so that is the feeling that you should trade with you can see here you have to get daily discussion तो आप जब जब मुझे टाइम मिलेगा तो आप जब टेलग्रम चैनल पर जाएंगे तो आप देख लेंगे वाँ मिस कम्मुनिकेशन क्या होगी तो जो जो आपको जब मुझे टाइम मिलेगा तो मैं डेफिनेटली वीडियो स्पोस्ट करूँगा ओन्ग वीडियो बेटल जाएंगे ट्बोस्ट खर झाल्या प्रजूद तो कर दो यडियो स्ब्सक्वाएंगे सुख ब्सकतारव मिलेगा तो जो आप लेका जाएंगे टाया तो जिएूच आप टीएीग जब शोस्क्तारव करें